उत्तर प्रदेश के अयोध्या में राम मंदिर के भव्य उद्घाटन का हर कोई बेसब्री से इंतजार कर रहा है। रामलला की प्राण प्रतिष्ठा अगले साल यानी 22 जनवरी 2024 को होगी। हर कोई राम मंदिर के भव्य उद्घाटन को लेकर काफी उत्साहित। इस खास मौके पर राजनीति से लेकर उद्योग जगत और मनोरंजन जगत के भी तमाम दिग्गज राम मंदिर के उद्घाटन समारोह में पहुंचेंगे। राम मंदिर के उद्घाटन समारोह के लिए भजन सम्राट anup jalota को विशेष अतिथि के तौर पर आमंत्रण मिला है। एक अखबार को anup jalota ने कहा कि ये उनका सौभाग्य है कि रामलला की प्राण प्रतिष्ठा से जुड़े इस ऐतिहासिक समारोह में शामिल होने के लिए उन्हें खास तौर पर बुलावा भेजा गया है। anup jalota ने बताया कि अभी तीन दिन पहले अयोध्या मंदिर से जुड़े एक खास कार्यक्रम में उन्होंने गायन से जुड़ी एक विशेष प्रस्तुति दी थी। हालांकि 22 जनवरी के दिन गायन जैसा कोई कार्यक्रम नहीं होगा और वो एक अतिथि के तौर पर वहां मौजूद रहेंगे। anup jalota ने यह भी बताया कि 22 जनवरी को उद्घाटन के पहले भी उनकी अयोध्या में एक खास प्रस्तुति होगी, जिसे लेकर वे खास उत्साहित हैं। anup jalota ने प्रभु राम से जुड़े अपने खास लगाव, राम वंदना से जुड़े ढेरों गीतों को गाने और उन गानों पर अपने करियर में अहमियत के बारे में भी काफी विस्तार में बात की। राम मंदिर के निर्माण को लेकर anup jalota ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व की भी भूरी भूरी प्रशंसा की। अयोध्या और भगवान राम से अपने विशेष जुड़ाव व लगाव पर बात करते हुए जलोटा ने सैंतीस साल पहले पहली बार अयोध्या जाने संबंधित एक बढ़िया किस्सा भी शेयर किया।